इस वीडियो में हम पढ़ेंगे मज़ीद कुछ Antonyms। आपने भी मेरे साथ पढ़ना है। सबसे पहले हम ये दोहराते हैं कि Antonyms होते क्या हैं। Antonyms वो अल्फाज होते हैं जिनके मतलब आपस में एक दूसरे के उल्ट हों, यानी opposites हों। चलें अब हम एक एक करके इन Antonyms को पढ़ते हैं। नंबर वन, एक्सल्ट। एक्सल्ट और इसका एंटोनिम है लेमेंट। लेमेंट। एक्सल्ट का मतलब होता है खुश होना या खुशी से बाग बाग होना, और लेमेंट इसका ऑपोजिट है, तो लेमेंट का मतलब होगा दुखी होना या सैड होना। नंबर टू, एलिवेट। एलिवेट और एलिवेट का एंटोनिम है डिप्रेस। डिप्रेस। एलिवेट का मतलब होता है बुलंदी या ऊंचा होना, और डिप्रेस फिर झुका हुआ, यानी कि एलिवेट का opposite. Number three, frugal. Frugal और इसका एंटोनिम है एक्स्ट्रावेगेंट। एक्स्ट्रावेगेंट। फ्रूगल का मतलब होता है किफ़ायत शुआर या कंजूस, और एक्स्ट्रावेगेंट का मतलब होता है फजूल खर्च। नंबर फोर, फिक्शियस। फिक्शियस यानी फर्जी, और फिक्शियस का ऑपोजिट है जेन्युइन। जेन्युइन यानी हकीकी। नंबर फाइव, फैबुलस। फैबुलस, यहाँ पे फैबुलस का मतलब जो हम इस्तेमाल करेंगे वो है फर्जी या झूठा। फैबुलस और फैबुलस का एंटोनिम है एक्चुअल। एक्चुअल यानी हकीकी। नंबर सिक्स, फॉर्चून। फॉर्चून यानी खुशकिस्मती, और फॉर्चून का एंटोनिम होगा मिसफॉर्चून। मिसफॉर्चून यानी बदकिस्मती, जो कि फॉर्चून का ऑपोजिट है। नंबर सेवन हमारे पास है फ्रैंक। फ्रैंक यानी साफ गो या दोस्ताना, या वो शख्स जो हर बात साफ साफ मुंह पे कह दे, और इसका एंटोनिम होगा या ऑपोजिट होगा रिजर्व्ड। रिजर्व्ड यानी कम गो। नंबर एट, फॉरेन। फॉरेन यानी गैर मुल्की या बैरूनी। फॉरेन का एंटोनिम होगा नेटिव। नेटिव यानी मकामी। नंबर नाइन, फैटीग। फैटीग यानी थकन या थका हुआ, और फैटीग का ऑपोजिट या एंटोनिम होगा रिफ्रेश। रिफ्रेश यानी ताज़ा दम।
Number 10, gratitude. Gratitude यानी शुक्रगुजार होना, और शुक्रगुजार होने का एंटोनिम या ऑपोजिट होगा थैंकलेसनेस। थैंकलेसनेस यानी नाशुक्रा होना। मज़ीद कुछ और Antonyms के मुतल्लिक पढ़ते हैं। नंबर 11, ग्लूमी। ग्लूमी और ग्लूमी का एंटोनिम है गे। गे। ग्लूमी का मतलब होता है दुखी या दुख, और गे का मतलब होगा खुशी, क्योंकि ग्लूमी जो है वो गे का एंटोनिम है या इसके ऑपोजिट है। नंबर 12, जनरल। जनरल और जनरल का एंटोनिम है पर्टिकुलर। पर्टिकुलर। जनरल कहते हैं किसी भी आम आम चीज को, यानी अमूमी, और पर्टिकुलर होगा ख़ास, यानी किसी ख़ास चीज़ के लिए पर्टिकुलर इस्तेमाल होता है। अमूमी और ख़ास। अगले लफ्ज़ की तरफ चलते हैं। नंबर 13, गैदर। गैदर। गैदर का मतलब होता है जमा करना या इकट्ठा करना, और इसका ऑपोजिट या एंटोनिम है स्कैटर। स्कैटर यानी फैलाना, जो कि गैदर के उल्ट है या ऑपोजिट है। चलें अगले लफ्ज़ की तरफ चलते हैं। नंबर 14, हॉटी। हॉटी। हॉटी का मतलब होता है मगरूर या सेल्फिश होना। हॉटी और हॉटी का एंटोनिम है हम्बल। हम्बल यानी आजिज़ होना। नंबर 15, हिपोक्रेसी। हिपोक्रेसी। हिपोक्रेसी का एंटोनिम है सिंसेरिटी। सिंसेरिटी। हिपोक्रेसी कहते हैं मुनाफिकत को। हिपोक्रेसी यानी मुनाफिकत, और सिंसेरिटी का मतलब क्या होगा? हिपोक्रेसी का उल्ट यानी मुखलिस। मुखलिस। नंबर 16, हार्श। हार्श यानी सख्त होना या तेज होना, और इसका एंटोनिम है माइल्ड। माइल्ड यानी नरम होना या दरमियाना होना।
आम तौर पर हम मौसम के लिए भी इस्तेमाल करते हैं हार्श, हार्श वेदर और माइल्ड वेदर, यानी कि सख्त मौसम, तेज़ मौसम होना, मौसम की तेज़ी यानी सर्दी ज़्यादा होना, और माइल्ड यानी दरमियाना मौसम होना। तो ये आम तौर पर हम मौसम के लिए भी इस्तेमाल करते हैं इन अल्फाज को। नंबर 17, इग्नोरेंस। इग्नोरेंस यानी जहालत, जहालत। और नॉलेज, नॉलेज। अब जहालत का ऑपोजिट है नॉलेज, तो ये इसका एंटोनिम हुआ। नॉलेज का मतलब होता है इल्म होना। जैसा कि इग्नोरेंस का है कि जहालत या जाहिल होना, इसी तरह नॉलेज उसका उल्ट है, जिसका मतलब है कि जानना। नंबर 18, इम्पीड। इम्पीड, इम्पीड और इसका एंटोनिम है एक्सपीड। एक्सपीड। इम्पीड का मतलब होता है रोकना या किसी भी चीज़ को स्टॉप करना, और एक्सपीड उसका ऑपोजिट होगा, तो यहाँ पर एक्सपीड का मतलब होगा उछालना या उस चीज़ को सामने लेकर आना। नंबर 19, इनहेल। इनहेल यानी सांस अंदर लेना या सांस लेना, और इनहेल का एंटोनिम है एक्सहेल। एक्सहेल यानी सांस बाहर निकालना। इनहेल, एक्सहेल। इनहेल का एंटोनिम है एक्सहेल यानी सांस बाहर निकालना। और नंबर ट्वेंटियथ है इंटेंशनल। इंटेंशनल यानी जानबूझ के कुछ भी करना। इंटेंशनल यानी जानबूझ के, और इसका ऑपोजिट है या एंटोनिम है एक्सीडेंशियल। एक्सीडेंशियल यानी गलती से हो जाना। इंटेंशनल और एक्सीडेंशियल है इसका एंटोनिम यानी जानबूझ के और ये गलती से हो जाना या हादसा एक तरह से कह सकते हैं। ये थे कुछ Antonyms। अब आप इस वीडियो को दोबारा देखें और साथ में इन Antonyms को दोहराइए और याद करने की कोशिश कीजिए। इस तरह आप बहुत जल्द ही Antonyms से मुतल्लिक सीख जाएंगे, जो कि आपके इम्तिहानात में आपके बहुत काम आएंगे।